दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel CrazyGyaan पर। तो इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को WhatsApp की एक ऐसी गजब की ट्रिक के बारे में बताने वाला हूं, जिस ट्रिक को यूज करने के बाद आप मुझे कमेंट करके कहेंगे कि काश ये ट्रिक मुझे पहले पता होता। जी हां दोस्तों, आज के वीडियो के अंदर आप सभी को WhatsApp की जो ट्रिक बताने वाला हूं ना, ये ट्रिक आप सभी को पसंद भी आएगी। साथ ही में इस ट्रिक का इस्तेमाल करके जब भी आप अपने दोस्तों के साथ WhatsApp पर चैटिंग करेंगे, गर्लफ्रेंड के साथ या फिर बॉयफ्रेंड के साथ चैटिंग करेंगे, उस टाइम ये ट्रिक आप सभी के काफी ज्यादा काम में आने वाला है। तो ऐसे में अगर आप जानना चाहते हैं आज मैं आप सभी को कौन से WhatsApp की ट्रिक बताने वाला हूं और ये ट्रिक क्या काम करती है, सब कुछ अगर आप जानना चाहते हैं ना, तो चलिए अब जल्दी से करते हैं स्टार्ट। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो आपको वीडियो को लाइक करना है। इसके बाद आप सभी को वीडियो के कमेंट में जाके आप सभी को एक छोटा सा कमेंट भी लिख देना है, ठीक है। तो कमेंट में आप सभी को लिख देना न्यू WhatsApp ट्रिक। इस तरीके से यहाँ पर आपको न्यू WhatsApp लिख देना है और यहाँ पर आपको ट्रिक लिख के सेंड कर देना है। तो चलो सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ ये कौन सी WhatsApp की ट्रिक है और किस तरीके से ये जो ट्रिक है आपके WhatsApp में काम करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अपने दूसरे वाले WhatsApp से यहाँ पर मैं हाई करके यहाँ पर मैसेज भेज देता हूँ। यहाँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो मैसेज है हमारे दूसरे वाले फोन में आ चुका है, ठीक है। तो मान के चलिए आपकी गर्लफ्रेंड के साथ आपकी लड़ाई हो गई है या फिर बॉयफ्रेंड के साथ आपकी लड़ाई हो गई है और आप उसके मैसेज को देखना भी चाहते हैं, उसके मैसेज को पढ़ना भी चाहते हैं, लेकिन आप चाहते हैं कि उसे पता ना लगे कि आपने उसके मैसेज को पढ़ लिया है, ठीक है। अगर आप उस, उसके मैसेज को अगर WhatsApp में जाके देखेंगे तो उसे आपका जो लास्ट सीन है वो भी नजर आ जाएगा, साथ ही में यहां पर जो ब्लू टिक है वो भी उसे दिखाई दे जाएगा, ठीक है। तो इससे उसे पता लग जाएगा कि आपने उसके मैसेज को पढ़ लिया या फिर आपने WhatsApp को ओपन किया होगा। तो ऐसे में दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपकी गर्लफ्रेंड को, बॉयफ्रेंड को या फिर दोस्त को ना पता लगे कि आपने WhatsApp को ओपन किया है, आपका जो मतलब ब्लू टिक है या फिर लास्ट सीन है वो उसे नजर ना आए ना, और आप उसके मैसेज को भी पढ़ लेना चाहते हैं, तो इसके लिए आप सभी को अपने फोन में ये वाली एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना, ठीक है। इस एप्लीकेशन का जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो वहां से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। अब डाउनलोड करने के बाद जैसे ही यहाँ पर आप offline chat no last seen के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो भी मैसेज उसने भेजा होगा ना, उसके सारे मैसेज यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं। अभी यहाँ पर टाइम देख सकते हैं आठ बावन हो रहा है और आठ चौवन अभी हो चुका है, ठीक है। तो दो मिनट पहले हाई का मैसेज मेरे पास आया था और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके मैसेज को हमने पढ़ लिया, लेकिन यहाँ पर जो ब्लू टिक है वो भी नहीं गया और साथ ही में ऊपर की साइड आप लास्ट सीन देख सकते हैं वो भी यहाँ पर चेंज नहीं हुआ, ठीक है। अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं आठ पैंतालीस का मेरा जो लास्ट सीन है वो दिखा रहा है, जबकि आठ चौवन इस टाइम हो चुके हैं। तो इस तरीके से आप इस एप्लीकेशन का यूज करके अगर आप किसी के मैसेज को चुपके से पढ़ना चाहते हैं, मतलब आप नहीं चाहते कि उसे आपका लास्ट सीन, ब्लू टिक या फिर उसे पता लगे कि आपने WhatsApp को ओपन किया है, तो इस एप्लीकेशन का यूज करके इस तरीके से आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। साथ ही में इस एप्लीकेशन में आपको और भी फीचर मिल जाएंगे, जैसे आप किसी के WhatsApp स्टेटस को सेव करके रख सकते हैं। साथ ही में यहाँ पर डायरेक्ट चैट ऑप्शन का यूज करके अगर आप किसी के नंबर को अपने फोन में सेव नहीं करना चाहते हैं लेकिन उसके साथ आप WhatsApp पे चैटिंग करना चाहते हैं ना, तो यहाँ पर आप डायरेक्ट चैट का ऑप्शन यूज करके सिर्फ यहाँ पर आपको उस बंदे का नंबर डालना है और उस बंदे के साथ आप चैटिंग कर सकते हैं बिना उसके नंबर को अपने फोन में सेव किए हुए, ठीक है। तो ये भी आपको फीचर इस एप्लीकेशन में देखने को मिल जाता है। तो काफी अच्छी एप्लीकेशन है, यूज करके देखिए, आपके काफी काम आएगा।